हेलो एवरिवर, आज हम इंगलीश के कुछ और इंट्रेस्टिंग फैक्स के बारे में जानेंगे तो आज मैं आपके लिए एक शब्द लेकर आई हूँ, छथ हिंदी का वर्ड है ये, इसके थ्री वर्ड्स यूज किये जाते हैं इंगलीश में पहला वाला वर्ड्स है, रूफ, दूसरा वाला वर्ड्स है, सिलिंग और तीसरा वाला वर्ड्स है, टेरस तो एक शथ है और उसके लिए हम तीन इंगलीश में वर्ड्स यूज करते हैं, रूफ, सिलिंग और टेरस अब तीन वर्ड हैं और तीनों वर्ड एक ही शब्द के लिए यूज किये जा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि तीनों एक दूसरे के परियावाची हैं तीनों बिलकुल अलग हैं अलग-अलग प्रकार की छट के लिए यूज किये जाते हैं इस वीडियो में हम सिखेंगे कि कौनसी छट के लिए कौनसा वर्ड यूज किया जाता है, ठीके? तो पहले हम एक वर्ड लेते हैं Roof ये छट को ही कहा जाता है लेकिन जो छट होती है उसके उपर वाला जो हिस्सा होता है जहां हम चलते हैं, गूंते हैं बेढ़ते हैं और भी बहुत सारे काम हम करते हैं कोई भी सामान सुखाते हैं तो वो जो छट है उस छट को हम रूफ कहेंगे ठीक है? एक और जो दूसरा वर्ड है सिलिंग, सेकेंड वर्ड उसका जो मतलब होगा वो भी छट ही होगा लेकिन छट का अंदर वाला हिस्सा हम सब ने देखा है कि छट का जो पंका होता है वो अंदर की छट पर लटका हुआ रहता है हैंक करते हैं हम वहाँ तो छट के पंके को भी सिलिंग फैन बोला जाता है इसी लिए क्योंकि अंदर की छट होती है जो माज सर के उपर होती है उसको हम सिलिंग बोलते हैं ठीक है? और थर्ड वर्ड है छट के लिए टेरेस इसका मतलब भी छट ही होता है लेकिन छट का वो भाव जहां मुंडेर जिसे हम कहते हैं छट जा भी कहते हैं बहुत सारी जगे इंडी में या मुंडेर भी कहते हैं आप ये समझे कि छट जहां ख़तक होती है और जहाँ बांडरी हम लगाते हैं चारो तरफ और जुक्के हम देखते हैं तो नीचे दिखाई देता है और वहां बहुत बार हम गंबले वगेरा या और भी कुछ सामार रखते हैं तो इस एरिया को च्छत के उस एरिया को हम terrace बोलते हैं इसलिए आप सबने सुना होगा terrace garden ठीके ऐसा garden जो च्छत पर लगाया जाता है च्छत की मुंडेर पर तो उसको हम क्या कहेंगे terrace garden तो आज हमने च्छत के 3 मिनिंग्स roof, living और terrace इसके बारे में सीखा इंग्लिश की इसी प्रकार की interesting जानकारी के लिए आप मुझे facebook पे और youtube पर follow जरूर करें thank you for watching